तो पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि जाक और उस स्टैचू के बीच में एक खतरनाक फाइट चल रहा था। तो आज के एपिसोड में हम देखेंगे कि जाक उसकी इल्यूजन को कैसे तोड़ता है। तो यहाँ इस स्टैचू ने जाक पर अटैक कर दिया होता है और जाक अपने फैमिली मेंबर को बचाने के लिए उसके अटैक के आगे आ जाता है और अपनी पूरी पावर से रोकने लगता है। लास्ट में उसे डिस्ट्रॉय कर देता है, जिसे देखकर वह स्टैचू कहता है, मैंने तो इसे बहुत ही कम समझा था, यह तो मेरी सोच से भी ज्यादा पावरफुल है, और फिर हंसने लगता है। तभी जाक उसकी इल्यूजन से बाहर आ जाता है और वो स्टैचू उनके सामने ही बैठा होता है, जिसे देखकर जाक कहता है, आप इस पूरे वर्ल्ड में एक हो और आपका नाम जनरल टियांग है, जो वाइब्रेशन पावर को बहुत ही अच्छी तरह से हैंडल कर सकते हैं। तो जनरल कहते हैं कि अभी तक लोग मुझे भूले नहीं हैं, तुम मुझे बड़े आसानी से पहचान गए। और फिर वह जाक को अपनी लाइफ के बारे में बताने लगते हैं, मेरे सभी साथी और एम्परर्स मुझे छोड़कर चले गए और मैं अकेला रह गया। मेरे ऊपर एक जिम्मेदारी है और मैं तुम्हें वो जिम्मेदारी देकर कुछ पावर देना चाहती हूँ। और फिर वो अपनी बॉडी से कुछ स्पेशल पावर को जाक की बॉडी में ट्रांसफर करते हैं और कहते हैं, यह मेरी सबसे ज्यादा पावरफुल पावर है। और फिर वहाँ स्पिरिचुअल पावर ग्लो होने लगती है, जिससे वहाँ का माहौल बहुत आइकॉनिक बन जाता है। और तभी जनरल की स्पिरिट पावर गायब होने लगती है और वो कहता है, तुम इसकी प्रैक्टिस अच्छी तरह से करना। एक कहने के साथ वो गायब हो जाते हैं और वो एक स्क्रोल आ जाता है जिसके अंदर बहुत सारी स्पिरिचुअल पावर बाहर निकल रही होती है। उसे देखकर जाक कहता है, यह स्काई फिगर है। और तभी वो बैठकर कल्टीवेशन करने लगता है, जिसे पवार निकलकर उसके हेवनली शील्ड में जाती है। हेवनली शील्ड भी इस समय में बहुत ज्यादा मदद कर रहा होता है। अब जाक अपना कल्टीवेशन करके कहने लगता है, इस स्काई फिगर में कल्टीवेशन टेक्निक के अलावा बहुत सारे टेक्निक भी है, यह मेरे लिए बहुत फायदेमंद साबित होने वाला है, पर मुझे डैनियल और सभी साथियों को ढूंढना होगा। जिसके बाद हम जाक के सभी साथियों को एक जगह पर देखते हैं जो जाक के बारे में बात कर रहे होते हैं, क्या वो अभी ठीक होगा या नहीं। जिस पर जाक की सिस्टर कहते हैं, पता नहीं ब्रदर हम कैसे गुम हो गए। तो डैनियल कहता है, तुम सिर्फ मैप को समझने में ध्यान दो, तुम्हारा भाई यही कहीं होगा। तभी इन सभी के पीछे से जाक आ जाता है और उसे देखकर उसके सिस्टर उसकी गले लग जाती है। अब वो दोनों पागल की तरह जाक को देखने लगते हैं। तो जाक डैनियल के पास आता है और उससे कहता है, यह वही जगह है जहाँ डेमन ड्रैगन की हार्ट है, पर मैं तुम्हें इसमें जाने के लिए फोर्स नहीं करूंगा, क्योंकि एम्परर भी इस ड्रैगन को नहीं हरा पाए थे और इस रिवर का पानी इतना कोल्ड है कि कोई भी इंसान इसमें जिंदा नहीं जाएगा तो वहीं पर जमकर मर जाएगा। और मैंने भी बहुत लोगों को यहाँ पर भेजा था, पर कुछ नहीं हुआ। जिस पर जाक कहता है, मुझे तुम पर पूरा भरोसा है और हम सभी तो दोस्त हैं। और तभी वो रिवर में छलांग लगा लेता है और उस रिवर में आगे बढ़ने लगता है। तभी उसकी बॉडी फ्रीज होने लगती है, जिसे जाक एक टेक्निक का यूज करके बचाता है और कहता है, अच्छा हुआ कि मैंने इस टेक्निक को सीख लिया था। तभी उसे रिवर में एक आइस का टुकड़ा मिलता है, जिसके बाद वो जाकर उस पर हाथ लगाता है। तभी उसके हाथ में से आइस पावर को ऑब्जर्व करने लगता है। यह देखकर जाक सोचता है, अगर ऐसा ही चलता रहा तो मैं कुछ ही समय में मर जाऊंगा। और फिर वो अपने आसपास के स्पिरिचुअल पावर को अपनी हेवनली शील्ड की मदद से ऑब्जर्व करने लगता है और उसकी वजह से आइस का टुकड़ा वहीं पर टूट जाता है और वो टूटते ही उसमें से एक बॉक्स निकलता है, जिसे जाक ले लेता है और उसी के साथ उसे वहाँ पर एक और चीज भी मिलता है, जिसे जाक ले लेता है और इनको लेकर बाहर आ जाता है। और तभी बैक साइड से जाक की कंधे पर कोई हाथ रखता है, तो जाक उसे डैनियल समझकर उस बॉक्स को दे देता है और कहता है, यह काम इतना भी आसान नहीं था, तो तुम्हें इसके लिए मुझे और कुछ भी देनी होगी। तभी प्रिंस कहता है, क्यों नहीं, मैं तुम्हें जरूर दूंगा। जिसे देखते ही जाक उस पर अटैक कर देता है, पर प्रिंस उसके अटैक को बड़े ही आसानी से काट लेता है। कहता है, मुझे लगा नहीं था कि ड्रैगन हार्ट इतनी आसानी से मिल जाएगा। तभी जाक अपने पीछे देखता है, उसकी सभी साथी बंदी बने हुए हैं, जिस पर प्रिंस कहता है, यह बहुत पावरफुल परमिशन है। तो यह देखकर जाक कहता है, शायद तुम इसकी इंतजार बहुत देर से कर रहे थे। तभी सारा भी वहां आ जाते हैं। जाक को कहती हैं, मुझे भी तुमसे अपनी भाई के बदला लेना है। और वो गुस्से में जाक के ऊपर स्वॉर्ड से अटैक कर देती है और उस स्वॉर्ड अटैक को जाक अपनी हाथ से ही रोक देता है, जिसे देखकर प्रिंस सारा की मदद करते हुए जाक पर ड्रैगन शील्ड से अटैक कर देता है, जिसे जाक रोक लेता है और उस पर अटैक कर देता है। इसके साथ हमारा एपिसोड यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है।